Hello friends, welcome to my channel pregnancy care with Megha. मैं मेघा आपका अपने चैनल में दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान क्या खाएं क्या ना खाएं, ये खाना सही होगा या ये खाना सही नहीं होगा, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आप सभी के मन में चलते हैं। लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान बादाम खाने के लिए सभी बोलते हैं, लेकिन बादाम कब खाने चाहिए, कितने खाने चाहिए, कब नहीं खाने चाहिए, किस तरीके से खाने चाहिए और बादाम से होने वाले फायदे। तो आज के इस वीडियो में ये पूरी जानकारी लेकर आई हूँ और उम्मीद करूंगी कि आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे। अच्छा लगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर करना दोस्तों बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान बादाम खाना कब शुरू करना चाहिए? देखिए दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान पहली तिमाही, जो पहला शुरू के तीन महीने होते हैं, आप उनमें बादाम की मात्रा को काफी कम रखें। आप दो से तीन बादाम लीजिए, क्योंकि बादाम तासीर में गर्म माना जाता है और शुरुआत में गर्म चीजें खाने के लिए नहीं बोला जाता, क्योंकि इससे अबॉर्शन का खतरा बढ़ जाता है। और शुरुआती दिनों में अगर आप बादाम बादाम का सेवन करती हैं तो आप उनको भिगोकर ही खाइए, आप कच्चे बादाम का सेवन मत कीजिए। प्रेगनेंसी के जो पूरा टाइम चलता है, चौथे महीने से लेकर नौवें महीने तक आपको कितने बादाम खाने चाहिए? प्रेगनेंसी के दौरान वैसे दोस्तों चार से छह बादाम खाना काफी हद तक सेफ माना जाता है, क्योंकि बहुत सारे गुणों से भरपूर बादाम आपके शरीर को बहुत सारे फायदे देता है। आप बादाम एक ही तरीके से मत खाइए, काफी तरीके से आप बादाम का सेवन कर सकती हैं। आप बादाम हलवे में डाल सकती हैं, खीर में डाल सकती हैं, कच्चे खा सकती हैं, लेकिन आखिरी तिमाही में। बाकी पूरी तिमाही आप बादाम को भिगोकर खाइए, जिससे कि इसका कोई भी साइड इफेक्ट आप पर ना हो। अगर आपको बादाम सूट नहीं करता है तब आपको बादाम का बिल्कुल भी सेवन नहीं करना है। जरूरी नहीं है कि जो भी चीज फायदेमंद हो वो सभी आप लोग को सूट कर जाए, लेकिन अगर आपको बादाम से कोई भी एलर्जी हो रही है प्रेगनेंसी के दौरान तो आपको बादाम का सेवन नहीं करना है। अब बात कर लेते हैं बादाम से होने वाले फायदों के बारे में, क्योंकि बहुत लोगों का क्वेश्चन होता है कि पांच बादाम खाने से हमें ऐसे कौन से फायदे मिल जाएंगे। देखिए दोस्तों, पांच बादाम अगर आप प्रेगनेंसी में खाते हैं, साथ ही साथ आप भिगोइए उसके साथ पांच किशमिश, रात में भिगोइए, सुबह उसका सेवन कर लीजिए। उठते सबसे पहले एक गिलास दूध से उसको खा लीजिए, बहुत फायदा होगा, क्योंकि फॉलिक एसिड से भरपूर होता है बादाम। बच्चों के मानसिक विकास के लिए, बच्चों को जन्म दोष से बचाने के लिए बादाम बहुत ही फायदेमंद होता है। फॉलिक एसिड की भरपूर मात्रा इसके अंदर होती है, जो आपके बच्चे के लिए बहुत फायदेमंद होती है। फाइबर की अच्छी मात्रा होती है बादाम के अंदर। प्रेगनेंसी के दौरान कब्ज, अपच, एसिडिटी की समस्या बहुत ही आम है और आखिरी तिमाही तक आते आते तो दोस्तों ये बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। और अगर आप बादाम का सेवन करती हैं तो आप इन समस्याओं से काफी हद तक बची रहती हैं।
एनर्जी का स्रोत है, एनर्जी इसके अंदर बहुत अच्छी होती है। बादाम का सेवन करने से आपको एक्स्ट्रा एनर्जी मिलती है जो प्रेगनेंसी के दौरान आपको बहुत ज्यादा जरूरी होती है, क्योंकि प्रेगनेंसी में एनर्जी बहुत ज्यादा जरूरत होती है, क्योंकि आपके हार्मोनल चेंजेस होने के कारण आपका शरीर काफी हद तक वीक हो गया होता है। कैल्शियम की अच्छी मात्रा होने के कारण ये आपके बच्चे में हड्डियों, दांतों और आपके शरीर को बहुत ज्यादा फायदा देती है। कैल्शियम की अच्छी मात्रा आपके बच्चे के बेहतर विकास के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होती है। आयरन की अच्छी मात्रा इसमें पाई जाती है। आयरन की मात्रा अच्छी होने से आपके शरीर में खून की कमी नहीं होती है और खून की कमी नहीं होगी तो आपके बच्चे का डेवलपमेंट भी अच्छे से होगा, आपके बच्चे का विकास भी अच्छे से होगा। तो दोस्तों बादाम खाने के अनेकों फायदे हैं। आप पांच बादाम, पांच किशमिश रात को भिगोइए, सुबह उठे उनको छील लीजिए बादाम को और एक गिलास दूध के साथ उसको खा लीजिए। उसके बाद आप अपना ब्रेकफास्ट कीजिए, फ्रूट्स खाइए, खाना खाइए, जो आप खा, दिन भर खाना खाना चाहते हैं आप उसको खाइए। लेकिन इस तरीके से अगर आप बादाम का सेवन करेंगे तो प्रेगनेंसी के दौरान बादाम के आपको अद्भुत फायदे देखने को मिलेंगे। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज के वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना दोस्तों बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching pregnancy care with Megha. Thank you, नमस्कार।